नमस्कार, INBCN news के एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में आप सभी का स्वागत है। अभी हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है विश्व प्रसिद्ध सूफी संत हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया के वंशज एवं सज्जादा नशीन ऑफ हजरत यूसुफ बाबा ताजी के बेटे सैयद तालिफ बाबा ताजी। तो जिस तरह ये आज हम इस स्टूडियो में मौजूद हैं, जिस तरह आप अभी इस वीडियो के ठीक हमारे पीछे देख ही सकते हैं कि आज हम बात करने जा रहे हैं उसी महाठग राजिक कुरैशी से जुड़ी, जिसके हमने आपको अलग अलग करके काफी सारे एपिसोड्स दिखाए, अलग अलग हमने खुलासे भी किए। लेकिन आपको जब हमने आखिरी खबर दिखाई थी तो उसमें हमने एक वीडियो देखा था। उस वायरल वीडियो में राजिक कुरैशी एक बर्थडे पार्टी मनाता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें हमें सज्जादा नशीन सैयद तालिब अली भी पास ही दिखाई दे रहे हैं। तो हम सीधे इस आज के इस एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में सीधे उन्हीं से जानेंगे कि इस महाठग जो वीडियो में दिखाई दे रहा है वो वीडियो कब का है और इससे जुड़ी तमाम बातें आज के हम इस एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जानेंगे। तो बने रहे इस इंटरव्यू के साथ। सबसे पहले तालिब जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जो वीडियो हमारे सामने आया है, जो हमने दर्शकों को दिखाया भी, तो क्या उस वीडियो में राजिक के साथ जो शख्स दिखाई दे रहा है, क्या वो आप ही है वीडियो में?
हाँ, मैं ही हूँ और मेरा जन्मदिन था उस दिन, सात जनवरी का वो वीडियो है। और मुझे वो सरकार ताजुल औलिया का मेहमान है तो वो हमारा भी मेहमान है। और सभी धर्म के लोग हमारे दरबार में आते हैं और हम भी सभी धर्मों के कार्यक्रम में जहाँ मुझे बुलाया जाता है, सरकार के चाहने वाले मुझे हर कार्यक्रम में बुलाते हैं, मंदिर में, गुरुद्वारा में, जहाँ भी, तो मैं वहाँ जाता हूँ। तो वैसा मेरा जन्मदिन था, तो वैसे ही सरकार के चाहने वाले एक राजिक कुरैशी करके है, तो उसने मुझे, बाबा आप आइए, केक काट के थोड़ा सा चले जाइए।
ये बर्थडे तो पार्टी तो हर कोई सेलिब्रेट करता है, यकीनन आप इतने सुप्रसिद्ध संत के बेटे हैं, सज्जादा नशीन हैं, तो आपको बुलाते ही लोग पार्टी में।
हम्म
लेकिन आज का जो मुद्दा है, हमने जैसे वीडियो में दिखाई दे रहा है, उस वीडियो में पास ही के टेबल में ड्रग्स दिखाई दे रहा है, एक पैकेट में रखा हुआ, तो उसके संबंध में आप क्या बोलेंगे?
हम्म
क्या वो ड्रग्स आपको पता थे कि वहां पर ड्रग्स रखा हुआ है?
सबसे पहली बात तो वहाँ पर जो ड्रग्स दिखाई दे रहा है आपको, वो ड्रग्स है नहीं, सबसे पहली बात तो वो जो है, मैं वहाँ जब मौजूद जैसी एंट्री करा गेट के अंदर, तो मैंने सीधा केक काटा। सबसे पहले केक काट के सबको खिलाया और टेबल पे वो पन्नी पड़ी हुई थी, व्हाइट कलर की कपड़ा था उसके अंदर में, तो, तो फिर मैंने लोगों को केक खिलाया, मैं तुरंत वहां से निकल गया, क्यों मैं ज्यादा देर कहीं रुकता नहीं हूँ, क्यों मैं निपटा कार्यक्रम तुरंत वापस, और मुझे हर कार्यक्रमों में जाना पड़ता है क्योंकि मैं दरबार से जुड़ा हुआ इंसान हूँ।
जिस तरह आपने कहा कि वो ड्रग्स नहीं थे, लेकिन हमने जहां तक देखा है इस केस में, जहां तक हमने अब तक जो भी दिखाया है उसमें खुद आरोपी राजिक कुरैशी ने ही अपने मुंह से बताया है कि ड्रग्स जो कि उसके एजेंट भी इस्तेमाल किया करते थे। तो जब वो ड्रग्स नहीं थे मान लीजिए, लेकिन वो हम तो यही तहैया करेंगे कि वो ड्रग्स थे, तो क्या राजिक कुरैशी को जिस तरह आप वीडियो में इतने अच्छे से केक खिला रहे हैं, वो आपको खिला रहे हैं, तो इस संबंध के अलावा क्या आपके और भी दोस्ताना है? अगर है तो कब से है, किस तरह के आपके राजिक कुरैशी के साथ संबंध है?
देखिए, मेरा कोई दोस्ताना वोस्ताना नहीं है और मैं ना दोस्ताना करता हूँ। हमारे दरबार में सभी धर्म के लोग आते हैं और हमारे को कैसा है, हम सरकार के दरबार से जुड़े हुए लोग हैं, तो हमको हर जगह लोग बुलाते हैं, तो हमें सरकार के मेहमान हैं तो हमको जाना पड़ता है। तो सरकार के मेहमान हैं, हमारे मेहमान हैं, तो हमको जाना पड़ता है। वो उनके यहाँ लंगर रहेगा तो हमको दावत आएगी तो हम जाएंगे। तो कोई भी धर्म का कोई भी कार्यक्रम रहेगा तो हम जाएंगे, वही इज्जत खातिरदारी करेंगे उनकी जो हमारे सरकार सबके साथ करते थे।
आपने बताया कि उस दिन आपका जन्म आप, आपका जन्म दिवस मनाया जा रहा था, तो ये पार्टी जो वो बर्थडे पार्टी थी जहाँ पे ड्रग्स दिखाई दिए हैं हमें, तो वो ड्रग्स के अलावा वो पार्टी किसने ऑर्गेनाइज की थी और आपको क्या लगता है कि वो ड्रग्स वहां पर कैसे मौजूद हो सकते हैं और किसके जरिए मौजूद हो सकते हैं?
जी। वो होटल में मेरे को बुलाया गया था, पांच मिनट के लिए मैं गया हूँ, सिर्फ केक काटा हूँ और तुरंत रिटर्न हुआ हूँ। और ये सब जो आज जो मैं एक दरबार से जुड़ा हुआ इंसान हूँ, आज तमाम दुनिया भर के लोग मुझे जानते हैं। मैं सरकार ताजुल औलिया के साहिब सज्जादा नशीन का बेटा हूँ, मुझे पूरी दुनिया जानती है। तो आज ये सब जो वीडियो news पे आ रहा है, इसे बहुत गलत मैसेज जा रहा है और मैं आपसे विनती करता हूँ कि ये चीज को थोड़ा सा आप और रहा ये एक का डबल का किस्सा।
हाँ तालिब जी, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि एक देखा ही जाए, अगर आप उस वीडियो में नजर आ ही रहे हैं तो देखा भी जा सकता है कि आप तालिब को जा, आ, आ, राजिक को जानते हो, तो क्या आपको पता था कि राजिक इतना बड़ा महाठग है या फिर राजिक ने इतनी बड़ी धोखाधड़ी ताजबा के लोगों के साथ की है, ताजबा के लोग आपको इतना मानते हैं, तो आपके सामने क्या ये मामला आया है?
हाँ,
क्या लोगों ने शिकायत की है? क्या आपको पता था कि राजिक वही इंसान है जो लोगों को ऐसे ठग रहा है?
सबसे पहली बात तो ये राज़िक कई सालों से आ रहा है, ये सरकार का मेहमान है, ये हमारे से भी आते हैं और दुनिया भर के लोग हमसे मिलते हैं आके। क्यों हम साहिब सज्जादा नशीन है, हमारे वालिद साहब, तो सभी लोग हमारे घर पर आते हैं। हमारे घर पे भी चौबीस घंटे पब्लिक चलता है, जैसी दरबार आते हैं वैसी ही पब्लिक चलता है। और तो ये जो है तो ये कई सालों से आ रहे हैं। हमारा इनका क्या धंधा है, क्या है वो, ये सब किसी के चेहरे पे तो लिखा नहीं रहता।
तारिक जी, हमने ये भी सुना है कि राजिक ने आपको कुछ उपहार भी दिए हैं, जैसे बर्थडे पर आपको फोन गिफ्ट किया है या फिर कोई आपको कुछ चीजें उपहार में दी है, तो क्या ये सच है?
मेरे बर्थडे में मुझे कोई गिफ्ट नहीं मिला है, ये सब फालतू की बातें हैं। और सिर्फ केक के अलावा वहाँ बस सिर्फ केक काटा हूँ और तुरंत मैं वहां से निकला हूँ। बाकी मेरा कोई लेना देना नहीं है इस चीज से। ये ड्रग्स ड्रग्स ये सब चीज में दूर रहता हूँ मैं, और ये सब चीजों से बहुत।
जहाँ तक खबरें मिली थी कि आपको फोन दिया गया है राजिक के द्वारा और एक गाड़ी भी गिफ्ट की गई है, तो उसके
ऐसा है कि जो गाड़ी जो अभी हमारे लिए मम्मी की गाड़ी है वो, तो मेरे मम्मी ने के मम्मी के पास में थी ओ क्या बोलते उसको, बलेनो। तो बलेनो बेच के हमने वो गाड़ी फाइनेंस करवाई टोयोटा की। तो लोगों ने क्या किए, राजिक ने दिलाया, राजिक ने दिलाया, उसकी अफवाह बना दी। उसके पूरे पेपर है हमारे पास, अभी भी फाइनेंस है गाड़ी। और मेरे को कोई मोबाइल कुछ भी नहीं दिलाया, ये सब अफवाह है। जिनको दिलाया है वो कार है, उनके एजेंट लोग हैं, उनके पास में कार है, सब कुछ दिए। हमारे से उनका कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ सरकार के मेहमान है, वो हमारे मेहमान है, बस हमारा ये है।
जिस तरह भी आपने एजेंट्स की बात कही, तो खुद राजिक कुरैशी ने ऑडियो क्लिप में बताया था कि उनके एजेंट्स द्वारा ड्रग्स लिए जा रहे हैं, खरीदे जा रहे हैं, उसका इस्तेमाल किया जा रहा है, वीडियो में भी साफ दिखाई दे रहा है, ड्रग्स ही ड्रग्स दिखाई दे रहा है।
हम्म।
तो मैं ये जानना चाहूंगी कि क्या कोई एजेंट आपके भी संपर्क में है? आप किसी को जानते हो एजेंट्स को?
देखो, ताजाबाद में तो ताजाबाद के जो लोग हैं उनको तो सभी को मैं जानता हूँ और नाम से तो कम, चेहरे से ज्यादातर जानता हूँ मैं। नाम से वाकिफ नहीं रहता हूँ ज्यादातर, चेहरा देख के पहचान लेता हूँ। मकसद है ये कि जो ताजाबाद के जो लोग हैं, हमारे की जो पब्लिक, जो गरीब अवाम है, दरबार से रोज मांग के उनका घर चलता है, और बाकी के जो घर है वहां पर सब गरीब लोग हैं वहां पर। तो वो गरीब लोगों का आज पैसा लगा, उन लोगों ने वो एक का डबल के लिए पैसे डाले।
तो जो एजेंट्स उनको लोगों को गरीब ताजबाग के गरीब लोगों को फंसाया करते थे, क्या उनको भी आप, क्या वो इस पार्टी में मौजूद थे या किसी को आप उनमें से जानते हो या वो लोग भी आपके संपर्क में आए हो?
मैं जब वहाँ जब होटल में पहुंचा तो मैं सिर्फ एक ही आदमी को जानता था, वो है अपना दिलीप, दिलीप भाई को।
दिलीप वही जिसके ऑडियो क्लिप वायरल भी हुई थी, हमने आपको भी सुनाया था। ये वही आरोपी राजिक कुरैशी का काफी आ, करीबी एजेंट रहा है। जी बोलिए।
तो दिलीप भाई वो बोले मुझे कि बाबा आपको केक काटना है, आपका जन्मदिन है, आप दो मिनट चलिए, हमारे मेहमान लोग आए हुए हैं, दो मिनट केक काट के आप रिटर्न हो जाइए। तो मैं तो सब जगह मुझे जो जहाँ बुलाएगा सरकार का मेहमान मुझे जाना पड़ता है। मैं दो मिनट गया, केक काटा और अपना तुरंत रिटर्न हो गया।
दिलीप जो खुद ड्रग्स का सेवन किया करता था, इसका खुलासा खुद राजिक ने किया था, तो क्या उस बर्थडे पार्टी में ड्रग्स दिलीप नहीं लाए थे?
नहीं नहीं नहीं।
हमें ये भी खुद राजिक कुरैशी के ऑडियो में था कि दिलीप, दिलीप का बेटा शायद मोनू, ये लोग भी ड्रग्स का सेवन किया करते थे, खुद उसने राजिक कुरैशी ने बताया था। तो क्या उस बर्थडे पार्टी में दिलीप के अलावा उसके बेटे और भी एजेंट्स मौजूद थे?
नहीं, बर्थडे पार्टी में वहाँ बहुत लोग मौजूद थे, चार पांच जन शायद थे, छः छः या पांच जन थे ऐसे कुछ लोग। तो मैं तो सिंगल अकेले आया था, दो मिनट केक काटा और तुरंत मैं वहां से रिटर्न चले गया। बाकी उसमें से कौन ड्रग्स करके है अब उतना तो समझ भी नहीं आता है।
तो आपको ये कब पता चला? यकीनन ताजबाग के लोग आपको इतना जानते हैं, इतना मानते हैं, तो आपको तो पहले ही पता चल गया होगा कि राजिक कुरैशी जो है, जो इतना महाठग है, तो लोगों के लोगों के पैसे ठगा हुआ है।
नहीं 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 वो कैसा हुआ मुझे ये बात नहीं मालूम थी।
जी,
ये तो कई छह सात महीने साल भर से चल रहा था ये एक डबल,
तो इस इस बारे में आपको कब पता चला?
मेरे को ये मालूम ही नहीं था वो ये शख्स है करके। तो मैं जब लेके गए जन्मदिन के दिन, बाबा हमारा मेहमान है कोई, वो आपका जन्मदिन मनाना चाहते हैं, आप दो मिनट के लिए तो बस केक काट के आप वापस आ जाइए। तो मैं उस दिन गया तो जब पता चला मेरे को वो ये इंसान का ये चीज का धंधा है करके एक के डबल का।
जो लोग आपके पास ताजबाग के काफी लोग के आपके पास अभी तक आए हैं कि राजिक कुरैशी ने हमारे साथ इतनी ठगी की है, ये किया है, तो इस पर क्या कहेंगे आप?
हाँ हाँ हाँ। देखो, ताजाबाद की अवाम बहुत गरीब अवाम है हमारे यहाँ। ताजाबाद में बहुत लोग इतने यानी इतना परेशान हो चुके हैं वहाँ के लोग, सब कोई शादी का पैसा है, हर चीज आप तरीके से उसको किया गया है, यानी कि एकदम इतना यानी परेशान हो चुके हैं वहाँ के लोग। तो मैं यही विनती करूंगा और राजिक भाई, आप बराए मेहरबानी जितने भी लोग का पैसा लिए आप उनका पैसा रिटर्न करें जल्द से जल्द, क्योंकि वो लोग बहुत मरने की हालत पे पहुंच चुके हुए। कोई कोई फांसी लगा ले, कुछ कर ले, ऐसी कंडीशन की नौबत पे पहुंचे हुए, किसी का शादी का पैसा कुछ कुछ है। तो बराए मेहरबानी राजीव भाई, आपसे निवेदन करता हूँ, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ताजबाग वालों का पैसा और जो भी लोगों का है nagpur का, सबको पैसे उनके रिटर्न दिया जाए, यही आपसे विनती करता हूँ।
तालिब जी, ये तो राजिक अभी भी लोगों लोगों से अपने एजेंट से बात करता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके वीडियो ऑडियो क्लिप्स हमारे पास आए हुए थे, लेकिन वो अभी भी छुपा हुआ है। जैसे कि दिलीप दिलीप जो कि सामने है, जो कि जैसे अदालत में उसकी अर्जी भी है, तो दिलीप को आप जानते थे, तो क्या आपको कहीं ना कहीं अंदाजा होगा कि राजिक कहाँ छिपा बैठा हो सकता है?
नहीं, इसके बारे में तो नॉलेज नहीं है मुझे, क्योंकि ये लोग तो कई दिन से ही फरार है। वो जब से कहाँ कुछ रेड वेड हुई थी उस दिन से ही सब लोग गायब है, तो ये आज तक के तो दिखे ही नहीं मुझे कोई भी।
तालिब जी, जब बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज की गई थी तब वो आरोपी फरार था, तो क्या इसके संबंध में आपको ये बात, ये जानकारी थी आपको कि वो आरोपी है और फरार है, वही ठग है, ये ये बताइए।
नहीं नहीं, मुझे इसका नॉलेज नहीं था इसके बारे में, ये आरोपी है ये क्या है, इसके बारे में मुझे कुछ भी नॉलेज नहीं था। बस मैं सरकार का मेहमान है, हमारे दरबार में आता है, मैं वो सोच के बस गया हूँ वहाँ, बाकी मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ सरकार का मेहमान है तो हमारा मेहमान है, तो वो कोई भी धर्म का रहे, हम इज्जत करते हैं और इज्जत करते रहेंगे सभी धर्म की।
तालिब जी, उस दिन भले ही अगर आपको नहीं पता हो कि बर्थडे पार्टी में ड्रग्स इस्तेमाल किया गया, लेकिन वो साफ वीडियो में दिखाई दे रहा है और उस वक्त आरोपी राजिक कुरैशी फरार था उस वक्त भी उस पर ठगी के आरोप लगे हुए थे। तो जब इसके बारे में इसके बाद आपको पता चला कि ये आरोपी है, यही मुख्य आरोपी है, यही महाठग है, तो क्या इस बारे में आपने पुलिस को बताना मुनासिब नहीं समझा या बताया या नहीं बताया, या तो क्यों नहीं बताया?
सबसे पहली बात तो ऐसी है कि मुझे उसके बारे में नॉलेज ही नहीं था कुछ भी। वो आरोपी है, उनका ये धंधा है, मुझे तो सिर्फ ये बताया गया कि मेहमान है, आपको बस केक काटना है। तो मैं बस सब जगह दो दो मिनट पाँच पाँच मिनट दो दो मिनट पाँच पाँच मिनट काट काट के मैं निकल गया वहां से। मुझे उसके बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं, कोई आरोपी है या क्या है या क्या नहीं है।
तो मेरा सवाल यही है कि जब आपको बाद में पता चला तो क्या पुलिस ने इस बारे में आपसे पूछताछ की कोई, या फिर आपने पुलिस को बताना मुनासिब समझा कि नहीं?
नहीं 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 मैं मैं से जब हमारे डिपार्टमेंट के लोगों ने पूछा है कुछ लोगों ने, तो मैंने उनको बताया भी है तो ये ऐसा ऐसा मामला है, हमारे ताजाबाद के लोग इसके अंदर में गरीब गरीब लोग जा लग रहे हैं, तो पुलिस भी कार्रवाई कर रही है अभी, और आपके सामने सब मामला था अभी तो आप देख रहे हैं सब।
जब बर्थडे पार्टी में आपकी और राज़ी की मुलाकात हुई हुई थी, तब आपने उससे कुछ बातें करोगी तो क्या अंदाजा कुछ लगा आपको कि इस तरह की वो महाठगी कर रहा है, किस तरह लोगों को फंसा रहा है? कुछ बातों का अंदाजा हुआ उसकी बातों से कभी?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी मेरे को अंदाजा नहीं था, ऐसा ऐसा कुछ लगा भी नहीं था। और पहली बात तो मेरे को उसी दिन जब मैं वहाँ पहुंचा, जब केक काटा, मेरे को जब पता चला ये एक का डबल ये करते हैं करके, मेरे को तो वो भी नहीं मालूम था।
तो मतलब जब आप बर्थडे पार्टी में पहुंचे तब आपको पता चला कि ये लोग ऐसे कारनामे करते हैं।
हम्म एक का डबल जो होता है वो इनका काम है करके मेरे को उस दिन पता चला।
तो इस पर आपने कुछ कार्रवाई, आपने पुलिस को नहीं बताया इस बारे में? क्योंकि अगर उस वक्त पता चल आपको पता लगा तो आप पुलिस को बताते तो उस पर तुरंत कार्रवाई हो जाती थी, वो शायद पकड़ भी आ सकते थे।
क्या तो मुझे नॉलेज ही नहीं था ना वो ये चीज के आरोपी है या उनको कोई गुना दाखिल है या कुछ है, ऐसा कुछ रहता तो मेरे साथ तो चौबीस घंटे मेरे साथ गार्ड दिए भी है।
आपने तो बताया ना कि आपको उस दिन पता चला कि ये इस, इसने लोगों के पैसे ठगे हैं, अभी आपने बताया
नहीं, ये बाद में पता चला मुझे। ये जब यहाँ से जब भगा, जब ये आदमी, जब ये राजीव कुरैशी साहब यहाँ से जब गए, और जब यहाँ जो बाकी भी जो लोग भागे इनके साथ के, जब पता चला कि ये लोगों ने यहाँ ताजाबाद के पूरे लोगों के साथ फ्रॉड किए करके।
लोगों की शिकायत कब से आपको आपको या फिर लोगों को सुनाई देने पड़े कि ताजबाग में ऐसे लोग सक्रिय है जो ठगी कर रहे हैं, ये कब से सिलसिला ये आपके कानों तक आना शुरू हुआ?
ऐसा है कि ये मुझे ये मुझे पता चला कुछ दिनों के बाद में, यानी मेरे जन्मदिन के कुछ दिनों बाद पता चला कि ये ऐसा ऐसा कारनामा अभी चालू हुआ है और ऐसा ऐसा लोगों के साथ में एक का डबल एक का डबल ऐसा पैसा हो रहा है करके। उसके बाद में ये अचानक पूरे के पूरे गायब हो गए।
तो उस दिन बर्थडे पार्टी में जो जहाँ वीडियो में तो दिखाई दे रहा है कि ड्रग्स रखे थे, तो क्या आपको ऐसा लगा कि उस बर्थडे पार्टी में कोई लोग ड्रग्स के नशे में हैं, कुछ ऐसा आपको प्रतीत हुआ?
नहीं नहीं, मेरे को तो ऐसा कुछ लगा नहीं। मैं साफ सीधी बात करता हूँ, मेरे को ऐसा कुछ लगा नहीं, मेरे को कुछ ऐसा दिखा नहीं। मैंने सिर्फ केक काटा, खिलाया और मैं तुरंत सीधा बाहर हूँ। मैं ज्यादा देर कहीं रुकता ही नहीं, सिर्फ पाँच दस मिनट के लिए मैं कहीं पे भी जाता हूँ, कोई भी कार्यक्रम में, और मैं सभी धर्म के कार्यक्रम में जाता हूँ। अभी ही कुछ दो तीन दिन पहले आपके ही चैनल के माध्यम से साईं बाबा की आरती की वीडियो डली थी, मैं वहां भी आ गया था। साईं बाबा की पालकी गई है यहाँ से शिरडी, तो उनकी पालकी का जो था वो सब मेरे हाथों से किया गया था। तो मैं मुझे जहाँ बुलाते हैं मुझे जाना पड़ता है।
जैसे कि आपने बताया था कि दिलीप आप आपको जानता है, आप दिलीप को जानते हो, तो क्या उसने आपसे मदद मांगी है, दिलीप ने?
नहीं नहीं, मेरा तो उनसे कोई कांटेक्ट नहीं है, किसी से भी कोई कांटेक्ट नहीं है ना। उस तारीख से अभी तक की जब से वो लोग फरार हुए, जब से मुझे पता चला कि इन लोग ऐसा ऐसा है और जो फरार हुए, जब से कोई कौन
तो क्या कभी दिलीप ने भी आपको नहीं बताया कि वही जो बर्थडे पार्टी में जिससे आपको मिलाया गया था वही आरोपी है, वही हमारा बॉस है?
नहीं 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 बताया गया ऐसा कुछ भी। उसके बाद में मुझे पता चला कि ये इन्हीं का काम है करके।
तो चूंकि आप ताजबाग की इतनी जानी मानी शख्सियत है, लोग आप पर आस्था रखते हैं, आपको जानते हैं, उसी तरह शायद राज़िक कुरैशी भी आपके आस्था के चलते आपसे मिलने आया हो, तो क्या अगर वास्तविकता में आगे चलकर राज़िक कुरैशी आपसे संपर्क करता है, आपसे सहायता लेने की कोशिश करता है, तो उस पर आप क्या कहना चाहिए, क्या होगा आपका कदम उस पर?
सहायता कौन सी चीज की सहायता बोल रहे हो?
राज़िक कुरैशी जो एक मुख्य आरोपी है, यकीनन उस पर कानूनी कार्रवाई तो जोरों शोर से चालू है, तो वो आपकी सहायता से कुछ, आपकी पहचान से कुछ भी करना चाहे तो फिर उस पर क्या होगा?
हम्म जी। देखिए, मैं कानून
खुद को बचाना चाहे तो?
मैं कानून के खिलाफ तो काम नहीं कर सकता, मैं कानून के खिलाफ कभी जा नहीं सकता। मैं कानून का पालन करने वाला इंसान हूँ और मैं कानून के साथ ही, कानून का रास्ता ही चलता हूँ। मैं कानून के खिलाफ कभी जाता नहीं हूँ। जो संविधान बोलता है संविधान, कानून जैसा बोलता है कानून, मैं उस हिसाब से चलता हूँ। मैं ये गलत एक्टिविटीज के अंदर इन्वॉल्व नहीं लेता।
इतने दिन से ये आरोपी फरार है, लेकिन अब तक अपने एजेंट्स के संपर्क में है। क्या लगता है पुलिस की कार्रवाई पर कि कार्रवाई किस तरह जानबूझ के ऐसी आ, उसे नहीं पकड़ा जा रहा है या फिर सिर्फ कार्रवाई का ध्यान दिखा के सिर्फ ऐसे ही वीडियोस और ऑडियोज वायरल होते जा रहे हैं, वो लगातार संपर्क में बना हुआ है, लेकिन उसे अब तक क्यों नहीं पकड़ा जा रहा है, इस पर क्या कहेंगे आप?
नहीं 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 ऐसा नहीं है। हमारे nagpur शहर के हमारे nagpur शहर के कमिश्नर साहब अमितेश कुमार साहब हमारे सरकार के चाहने वाले, सरकार के भक्त है, वो आप उन, उनके बारे में नाम भी आपने सुना है, तो उनकी कार्रवाई के बारे में कैसी कार्रवाई करते हैं सब चीज़ आपने देखा है। तो वो nagpur शहर के कमिश्नर है, तो, तो नाम से ही।
तो जिस तरह इस दिलीप ने, दिलीप एजेंट ने आपको और राजिक कुरैशी को इस बर्थडे पार्टी में दोनों को बुलाया और दोनों का परिचय करवाया, तो इस ड्रग्स पार्टी, ऐसी ही ड्रग पार्टी क्या कहीं आगे भी हुई है, दिलीप द्वारा की गई है, आपको बुलाया गया है ऐसी और भी पार्टीज में?
मैं कभी ड्रग्स पार्टी में जाता नहीं हूँ, मुझे कोई ड्रग्स पार्टी ये सब ये नॉलेज
अब उस पार्टी ही कहा जाएगा क्योंकि अब वहां पर ड्रग्स मौजूद था, इसलिए क्या दिलीप ने आपको ऐसी पार्टीज में कभी बुलाया है या आप दिलीप के जरिए पहुंचे हो वहां पर?
नहीं नहीं नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, ये सब नहीं, ये सब कभी नहीं हुआ ना। मैं कभी ऐसी पार्टी में गया हूँ ना कभी जाता हूँ और ना कभी जाऊँगा, क्योंकि मैं दरबार से जुड़ा हुआ इंसान हूँ, ये सब चीज़ों से दूर रहता हूँ। और मैं तमाम लोगों से भी यही कहना चाहूँगा कि जो वीडियो जो चलाई गई है ये थोड़ा सा इस पे एहतियात बरते कि ये सब चीज़ें जैसे एक दरबार से जुड़ा हुआ इंसान पे, एक दरबार के जुड़े हुए इंसान के ऊपर में जन्मदिन के मौके पर ऐसी बात की जा रही है, तो जैसे एक दरबार से जुड़ा हुआ इंसान, उसका नाम है, एक इज्जत है, तो इसको मद्देनजर रखते हुए बाकी आप
उस दिन की इस पार्टी में जितने भी लोग मौजूद थे, तो उस पुड़िया में जो ड्रग्स रखा हुआ था, अगर आपको पता होता कि वो ड्रग्स है तो क्या आप पुलिस को बताना मुनासिब नहीं समझते?
हम्म देखिए, वो ड्रग्स रहता तो मैं तुरंत ही मेरे सुरक्षा गार्ड तुरंत ही पुलिस को इन्फॉर्म करते और मैं भी सीधा कमिश्नर साहब को फोन लगाता ये बस इस बात के लिए।
तो जिस तरह उस दिन बर्थडे पार्टी में दिलीप ने आपको इनवाइट किया, जहां ड्रग्स, शराब और भी कई नशीली चीजें मौजूद थी, वीडियो में हम देख सकते हैं, तो उस दिन मैं ये जानना चाहूंगी दिलीप ने आपको राजिक से किस तरह का परिचय कराया, किस तरह राजिक का आपको परिचय करवाया, क्या बोल कर करवाया?
देखिए कैसा है कि दिलीप भाई जो है, मैं तो बचपन से देख रहा हूँ, गाजियाबाद शरीफ के रहने वाले ही है वो, तो बचपन से ही देख रहा हूँ मैं उनको। तो मेरे पास आए, बोले बाबा आपका जन्मदिन है, कोई मेहमान आए हुए हैं, वो आपका जन्मदिन का केक काटना चाहते हैं। तो बोले आप पाँच मिनट के लिए वहाँ पर विजिट कर देंगे तो बहुत मेहरबानी हो जाएगी। तो ठीक है, मैं बोला आप हम आपको आ जाएंगे आपकी तरफ, मुझे भी कई जगह केक काटना पड़ता है जैसा आप बोले हो, तो मुझे हर जगह पाँच पाँच दस दस मिनट के लिए जाना पड़ता है। सरकार के चाहने वाले सब मुझे बुलाते हैं।
तो आज हमने उस वायरल वीडियो के ऊपर सीधे बिना वक्त जाया किए सीधे तालिब जी से बात की, उन्हीं से खुद जाना कि उस दिन आखिर क्या हुआ था, किस तरह उस पार्टी में ड्रग्स पहुंचा, वो उस ड्रग्स का किस किस ने सेवन किया, इस तमाम इस ड्रग्स से जुड़ी, इस ड्रग्स पार्टी से जुड़ी बातों को आपने आज के इस एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में जाना। अभी तक राजिक कुरैशी मामले में रोजाना एक ना एक ऑडियो क्लिप्स वायरल होती जा रही है, एक ना एक नए खुलासे होते जा रहे हैं। जहां कभी ये ठगी का मामला हुआ करता था, अब ड्रग्स, नशीले पदार्थ, कोकेन, शराब जैसे अन्य कई मामलों को लेकर ये मामला और भी आगे बढ़ता जा रहा है और बड़ी तेजी से आग पकड़ रहा है। एक ना एक रोज नए नए सबूत वायरल होते जा रहे हैं, पर इस पर अब तक आरोपी पुलिस के हाथों नहीं लगा है, लेकिन लगातार वो अपने एजेंट्स के संपर्क में बना हुआ है। कुछ दिनों की उन्हें मोहलत देने को कहता है। अब वो देखना ये होगा कि आगे और किस तरह की ऐसी ही ड्रग्स पार्टी चलती रहती है, कि किस तरह और ड्रग्स पार्टियां सामने आती है और किन किन लोगों के इसमें समावेश हमें देखने को मिलते हैं। आगे आगे इसी सिलसिले में और खबरें हर एक पहलू को देखने के लिए बने रहे B C N news के साथ।